Hello everyone welcome back to my channel तो गाइस आज के वीडियो में हम लोग सीखेंगे जिसकी हिप 36 यानी कि 36 है, उसकी plazo pant जो है हम लोग किस तरह से कट करते हैं। और विथ म्यानी जो है मैं आज आप लोगों को कट कर कर बताऊँगी। उम्मीद करती हूँ कि वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा आप लोगों के लिए और बहुत ज़्यादा पसंद आएगा। पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा। और इसी तरह से जो है बत्तीस, छत्तीस, अड़तीस मतलब जिस तरह से मेरे पास साइज़ आते जाएँगे उस तरह से जो है मैं हर साइज़ में आप लोगों को जो है कटिंग और स्टिचिंग बताऊँगी, क्योंकि मेरे पास बहुत ज़्यादा जो है इंस्टाग्राम पर इस तरह के क्वेश्चन आते हैं कि इस साइज़ का बता दें। तो एक एक करके जो है मैं हर साइज़ के आप लोगों को बताऊँगी। तो आज जो है मैं आप लोगों को थर्टी सिक्स यानी कि छत्तीस साइज़ का बताऊँगी, जिसकी हिप थर्टी सिक्स है, उसने कैसे कट करना है। तो चलिए फिर हम लोग जो है शुरू करते हैं। तो गाइज़ plazo pant अगर आप लोगों को 36 कमर यानी कि 36 हिप और लंबाई अगर आपने 36 बनानी है तो आपको कम से कम जो है सवा दो मीटर कपड़ा लगेगा ही लगेगा। और उससे छोटी आपने जो है इसकी लंबाई रखनी है तो आप दो मीटर फैब्रिक में भी बना सकते हैं।
तो जी, सबसे पहले जो है हमने अपने फैब्रिक को इस तरह से ऐसे पूरा खोल लेना है। ये देखिए, पूरी जो भी तय होगी इसकी हम इसको इस तरह से ऐसे खोल देंगे। और अब जो है हम इसका सीधा और उल्टा साइड देखेंगे। तो जी, हमारा जो उल्टा साइड है वो ये वाला है तो ये वाला साइड हम ऊपर रखेंगे क्योंकि हम हमेशा उल्टे कपड़े पर मार्किंग करते हैं। और इसको हमने चौड़ाई में इस तरह से ऐसे, ये देखिए, इस तरह से हमने फोल्ड करना है। लंबाई में फोल्ड नहीं करना, हमने इसको चौड़ाई में डबल फोल्ड करना है और इस तरह से जो है हम इसको ऐसे बिछा देंगे। ये देखिए, और ये देखिए खुला वाला साइड हमने अपनी तरफ़ रखना है, इस बात का आपने ध्यान रखना है, ठीक है जी। ये देखिए खुला वाला साइड हमने अपनी तरफ़ रखना है। अब जो ये आप किनारी देख रहे हैं ना, इसको हम सबसे पहले कट कर कर निकाल देंगे क्योंकि ये बाद में सिकुड़ती है तो बहुत बेकार लगती है। आप कुछ भी कट करें, सूट या शलवार या कुछ भी कट करें, तो आप लोग ये जो किनारी है ये कट कर कर सबसे पहले निकाल दें। तो जी हमने जो है ये किनारी कट कर कर निकाल दी है, ये देखिए इस तरह से। और अब जो है हम सबसे पहले अपनी कमर का निशान लगाएँगे जहाँ पर हम बेल्ट लगाते हैं। तो उसके लिए हम जो है दो इंच इस तरह से ऐसे दोनों साइड से निशान लगाएँगे और इन दोनों ही निशानों को जो है इस तरह से हमने मिला देना है। तो ये हमारा बेल्ट का निशान लग जाएगा, ये देखिए इस तरह से।
और गाइज़ यहाँ पर जो है मैं आप लोगों को एक बात बताना चाहती हूँ कि मैंने बिना जो है कोई भी स्केल यूज़ किए, ना स्ट्रेट स्केल यूज़ किए और ना ही जो है मैंने ये leg shaper यूज़ किया है। मैंने एक वीडियो जो है सेपरेट उसका बना रखा है कि किस तरह से जो है हम बिना स्केल यूज़ किए अपना जो है plazo pant कट कर सकते हैं। अगर आप लोगों को देखना है तो मैं आई बटन पर जो है उसका लिंक दे दूँगी, आप लोग चेक कर लेना, ठीक है जी।
तो जी हमारी बेल्ट का निशान लग गया है। अब जो है हम अपनी प्लाजो की लंबाई का निशान लगाएँगे। तो जो हमारी लेंथ है टोटल वो है हमारी थर्टी सिक्स, छत्तीस इंच। तो देखिए छत्तीस इंच पर हमने इस तरह से ऐसे निशान लगा लेना है। और अब आगे बढ़ाकर भी जो है हम थर्टी सिक्स पर इसी तरह से ऐसे ही निशान लगा लेंगे।
ये देखिए इस तरह से। और अब इन दोनों निशानों को भी जो है हमने आपस में इस तरह से ऐसे मिला देना है। तो जी ये जो है हमारी लंबाई का निशान लग जाएगा। अब जो हम, ये हमारी लंबाई का निशान लग गया, अब जो हम नीचे से बॉटम फोल्ड करते हैं ना, उसका हमने निशान लगाना है। तो देखिए उसके लिए मैं दो इंच पर ऐसे दोनों तरफ़ से ऐसे निशान लगाऊँगी और इन दोनों ही निशानों को जो है हमने इस तरह से ऐसे मिला देना है। ठीक है जी तो ये हमारा बॉटम फोल्डिंग हो गया। तो जी अब जो है हमने अपनी साइड मार्जिन का निशान लगाना है। साइड मार्जिन का निशान लगाना बहुत ज़रूरी है, वरना आपका प्लाजो जो है वो लूज़ नहीं रहेगा। तो देखिए हाफ़ इंच पर मैं साइड में ऐसे निशान लगाऊँगी। ये देखिए इस तरह से, और अब इन निशानों को जो है इस तरह से ऐसे मिला दूँगी। ये देखिए इस तरह से हमने इन निशानों को ऐसे मिला देना है। ये जो हमारा साइड की सिलाई होगी ना, उसका मार्जिन है।
तो जी ये जो है हमने अपने साइड मार्जिन का निशान लगा लिया है और ये निशान बहुत ज़रूरी है, आपने ज़रूर लगाना है, वरना आपका जो plazo pant है वो टाइट रहेगा। ठीक है जी, अब बारी आती है हमारी, हम कमर का निशान लगाएँगे। तो जी कमर जो है हम हमेशा अपनी हिप के अकॉर्डिंग लगाते हैं। तो यहाँ पर जो हमारी हिप है वो है यहाँ पर 36 इंच यानी कि 36 इंच। तो उसको हम जो है फोर से डिवाइड करेंगे। तो 36 को अगर हम फोर से डिवाइड करेंगे तो आएगा हमारा 9 इंच। ठीक है जी, तो अब हमने क्या करना है,
नौ इंच पर जो है हम इस तरह से ऐसे निशान लगा देंगे। ये देखिए इस तरह से, और अब दो इंच जो है हमने इसमें ऐड करना है लूजिंग के लिए। तो जी ये जो है हमारा इलेवन इंच हो जाएगा। अब इलेवन इंच ही हमने जो है इसकी लंबाई लेनी है। इसी तरह से जो है इलेवन इंच का हम यहाँ पर एक बॉक्स बना देंगे। ये देखिए इस तरह से यहाँ से भी हम जो है इलेवन इंच पर निशान लगाएँगे और यहाँ से भी। तो हमने इसी तरह से ना एक इलेवन इंच का स्क्वायर बना देना है और अब इसको स्केल की हेल्प से हम इस तरह से ऐसे मिला देंगे। ये देखिए इस तरह से। तो जी हमारे कमर का निशान लग गया है। अब जो है हम क्रोच एरिया का निशान लगाएँगे। तो देखिए उसके लिए हमने दो इंच इस तरह से आगे बढ़ाकर निशान लगाना है और तिरछा इंची टेप रखेंगे, एक इंच पर इस तरह से निशान लगाएँगे और इन निशानों को जो है इस तरह से हम मिला देंगे। अब हमने क्या करना है, ये क्रोच एरिया को छोड़ते हुए हमने इसको नापना है। तो ये हमारा जो है इलेवन इंच था, तो इसका हम मिड पॉइंट करेंगे तो साढ़े पाँच आएगा। तो देखिए साढ़े पाँच पर हमने इस तरह से ऐसे निशान लगाना है और अब नीचे बॉटम पर भी जो है हम साढ़े पाँच पर ही निशान लगाएँगे इस तरह से। और अब इस निशान को जो है हमने स्ट्रेट इस तरह से ऐसे मिला देना है। ये देखिए इस तरह से हम इसको ऐसे मिला देंगे। और अब जो है हम अपने बॉटम का निशान लगाएँगे इस निशान के बाद। तो जो हमारे नीचे का बॉटम है, मोहरी है, वो हमने छः इंच रखनी है। जितनी भी आपने मोहरी रखनी है उतनी आपने लाइन के इधर रखनी है आधी और लाइन के उधर रखनी है। जैसे कि मैंने तीन तीन इंच पर दोनों साइड निशान लगाया है, यानी कि छः इंच। और अब लेग शेपर लेकर इस तरह से जो है हमने ऐसे करके इसको शेप दे देनी है। और अब इसको हम इस तरह से ऐसे पलट देंगे। और अब इस साइड से भी जो है हमने इस तरह से ऐसे इसको शेप देनी है।
तो जी अब दूसरी साइड से भी हमने इसी तरह से ऐसे ही निशान लगा लेने हैं और अब फ्रंट साइड के निशान हमारे कंप्लीट है। तो देखिए मैं यहाँ पर एफ़ लिख देती हूँ। और अब जैसे जैसे हमने जो है इस पर निशान लगाए हैं उसी के अकॉर्डिंग जो है हम इसकी कटिंग कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। इसमें हमने कोई भी जो है मार्जिन वगैरह नहीं छोड़ना होता है। जैसे जैसे हमने निशान लगाए होते हैं वैसे वैसे ही हम इसकी कटिंग कर देते हैं। तो जी हमारा फ्रंट साइड की कटिंग हो गई है, देख सकते हैं आप लोग। अब हमने जो है बैक साइड की कटिंग करनी है। तो देखिए बैक साइड की कटिंग के लिए अगेन मैंने अपने कपड़े को जो है डबल फोल्ड में बिछा लिया है। ये देखिए, और ये देखिए मैं आप लोगों को खोल कर भी दिखा देती हूँ। मैंने डबल फोल्ड में इसको बिछाया है और किनारी मैंने इसकी कट कर कर निकाल दी है। अब बैक साइड में ना हम ऊपर की साइड डेढ़ इंच पर ऐसे निशान लगाते हैं। हम फ्रंट साइड से इसकी जो लंबाई है वो डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखते हैं। तो देखिए डेढ़ इंच पर हमने दोनों तरफ़ से ऐसे निशान लगाना है और अब इन निशानों को जो है इस तरह से मैं ऐसे मिला दूँगी। और अब हमने क्या करना है, अब हमने अपना जो फ्रंट साइड कट किया था उसको लेना है और डेढ़ इंच के निशान को छोड़ते हुए हमने जो है इसको इसके ऊपर बिछा देना है। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से हमने इसके ऊपर इसको ट्रेस करना है, इसको बिछाना है।
अब जो हमारा बैक साइड होता है ना, वो हमारा जो हमारा क्रोच एरिया वाला साइड होता है, वहाँ से ऊपर से दो इंच, क्रोच एरिया से दो इंच और नीचे बॉटम से जो है दो दो इंच एक्स्ट्रा होता है। अब कई लोग पूछते हैं ये एक्स्ट्रा क्यों होता है, तो गाइज यही तरीका ही होता है पैंट प्लाजो को कट करने का। फ्रंट साइड में हम कोई भी मार्जिन नहीं रखते हैं और जो बैक साइड होता है हमारा वो क्रोच एरिया वाले साइड से दो दो इंच एक्स्ट्रा होता है। ठीक है जी, तो चलिए अब हम उसी के निशान लगाते हैं।
तो जी ऊपर की साइड से सबसे पहले हम जो है दो इंच पर ऐसे निशान लगाएँगे, ये देखिए इस तरह से। और अब क्रोच एरिया वाली साइड से भी हमने दो इंच और बढ़ा देना है और नीचे बॉटम से भी जो है हम इसको दो इंच और बढ़ा देंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब हम जो है बैक साइड का क्रोच एरिया बनाएँगे। उसके लिए हमने क्या करना है, फ्रंट साइड का क्रोच एरिया और ऊपर की साइड जो दो इंच हमने एक्स्ट्रा निशान लिया है उसको बिल्कुल स्ट्रेट हमने सबसे पहले इस तरह से ऐसे मिला देना है, ये देखिए इस तरह से। अब जो हमारा एल शेप बन गई है उसके बीच में हमने इस तरह से ऐसे तिरछा इंच टेप रखना है, एक इंच पर निशान लगाना है और इस तरह से जो है हम उसको ऐसे शेप दे देंगे सेम फ्रंट साइड की तरह। और अब अगेन हमने जो है अपना लेग लेग शेपर लेना है और इस तरह से हम इसको रख देंगे नीचे बॉटम तक और निशान लगा देंगे, ये देखिए इस तरह से।
अब जो ये हम डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखते हैं ना, ये हम क्यों रखते हैं, देखिए जो हमारी हिप होती है ना वो हल्की सी पीछे से जो है मतलब उभरी हुई होती है, तो जब हम नीचे बैठते हैं तो हमारा प्लाजो जो है वो नीचे से पीछे से जो है खिंच जाता है। अगर आप ये डेढ़ इंच एक्स्ट्रा रखेंगे ना तो हमारा पीछे से जो है प्लाजो कभी भी खिसकेगा नहीं और ना ही जो हमारा आगे से जो है ऊपर की साइड चढ़ जाता है नीचे से तो ना वो चढ़ेगा। तो आपने ये डेढ़ इंच एक्स्ट्रा इसलिए रखना है। अब हमने क्या करना है, इसको इसको हम इस तरह से जो है ऐसे करके ये स्केल रखेंगे स्ट्रेट वाला और इसको हम इस तरह से ऐसे जो है तिरछी लाइन खींच देंगे। ये देखिए क्रोच एरिया वाले साइड से आपने जो है बढ़ा कर रखना है, ठीक है। और इस तरह से जो है हम फ्रंट साइड वाले के बराबर इस तरह से ऐसे इसको कर देंगे, ठीक है जी। तो गाइज ये जो है हमारे बैक साइड के सारे निशान लग गए हैं। अब चलिए हम इसकी कटिंग कर देते हैं।
और हाँ कई लोग बोलते हैं कि ये हमारा तिरछा रहता है तो सिलने में तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती। तो मैंने इसके स्टिचिंग के कई वीडियो जो है वो बना रखे हैं। लिंक जो होगा वो मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी और एंड स्क्रीन पर भी लगा लूँगी, आप लोग देख लेना। बहुत ईजी होता है इसे सिलना। अगर आप स्टेप बाय स्टेप सिलना सीखना चाहते हैं तो आप उन वीडियोस को देख सकते हैं, ठीक है जी?
और अब जैसे जैसे हमने निशान लगाए हैं बैक साइड के लिए, उसी तरह से हम सेम इसको कट कर देंगे। और देखिए उस साइड बिल्कुल हमारा जो है बिल्कुल फ्रंट साइड के बराबर ही कटता है, सिर्फ क्रोच एरिया वाले साइड जो है हमारा दो इंच एक्स्ट्रा कटता है। ये देखिए इस तरह से। तो जी हमारे बैक साइड की भी कटिंग हो गई है, देख सकते हैं आप लोग। और अब इस पर जो है मैं बी लिख दूंगी इस तरह से। तो ये हमारा फ्रंट और बैक हो गया। अब जो है हम म्यानी कट करेंगे। तो म्यानी कट करने के लिए मैंने फैब्रिक लिया है, इसको हम ऐसे डबल फोल्ड करेंगे, फिर हम इसको ऐसे फोर्थ फोल्ड कर देंगे। इसकी चौड़ाई चार से कम नहीं होनी चाहिए, तो ये डबल फोल्ड है तो देखिए दो इंच आ रही है, सही है। और अब हमने इसकी लंबाई जो है वो आठ इंच इस तरह से ऐसे निशान लगाना है। और अब इसको जो है हम ट्रायंगल शेप में इस तरह से एक स्केल लेकर इसको ऐसे मिला देंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब हम इसकी जो है कटिंग कर देंगे। ये देखिए बिल्कुल अच्छे से पकड़कर आपने कटिंग करनी है, बिल्कुल भी आ, मतलब जो है इसकी शेप ख़राब नहीं करनी है। ये देखिए चौड़ाई हमारी कम से कम जो है नीचे से चार इंच और लंबाई आठ रहनी चाहिए। ये देखिए हमारी जो म्यानी है वो कट कर तैयार है।
तो गाइज हमारे plazo pant की कटिंग जो है वो हो चुकी है, देख सकते हैं आप लोग। ये है हमारा फ्रंट साइड, ये है हमारा बैक साइड और ये है हमारी म्यानी। अब स्टिचिंग का जो लिंक है वो मैं एंड स्क्रीन पर भी लगा रही हूँ और नीचे डिस्क्रिप्शन में भी दे दूंगी, आप लोग चेक कर लेना। बिल्कुल स्टेप बाय स्टेप आप लोग जो है सिलना सीख जाएंगे, क्योंकि स्टिचिंग सभी की एक जैसी ही होती है, ठीक है जी। तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज। पसंद आई हो वीडियो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करके जाइएगा, वीडियो को लाइक करिएगा और शेयर करिएगा, और मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो करना मत भूलना। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Neha fashionholic dot zero nine. तो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।